नमस्कार, पूरक परीक्षा देने वाले समस्त कक्षा 10वीं एवं 12वीं वाले छात्रों के लिए खुशखबरी। जैसे कि आप सभी को इंतजार होगा अपने परिणाम का, तो आपका कक्षा 10वीं एवं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम एमपी बोर्ड की तरफ से किस तारीख को घोषित होने वाला है, आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी रियल जानकारी मिलने वाली है, इसलिए आप इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। तो सबसे पहले यहाँ पर जान लीजिएगा, एमपी बोर्ड की तरफ से आपका कक्षा 10वीं एवं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम किस तारीख को घोषित होने वाला है। दोस्तों, एमपी बोर्ड की तरफ से आपका कक्षा 10वीं एवं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम 22 जुलाई, हाँ दोस्तों आपने बिल्कुल सही सोचा है और सही सुना है, 22 जुलाई को आपका कक्षा 10वीं एवं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम घोषित होने वाला है एमपी बोर्ड की तरफ से, मतलब माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की तरफ से। इसके साथ ही आप सभी के मन में एक सवाल होगा, सर हमें कॉलेज या अगली कक्षाओं में प्रवेश मिलेगा या नहीं? तो हम आपको जानकारी दे देते हैं, आपको कॉलेज या अगली कक्षाओं में प्रवेश बिल्कुल मिलने वाला है, आपको टेंशन नहीं लेना है और आपको प्रवेश के लिए सभी डॉक्यूमेंट्स रेडी तैयार कर लेना है। अब आपको पूरक परीक्षा का परिणाम किस प्रकार से चेक करना है इसकी जानकारी भी आप ले लीजिएगा। आपको पूरक परीक्षा का परिणाम चेक करने के लिए सबसे पहले गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद आपको यहाँ पर टाइप करना होगा एमपी बोर्ड। उसके बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद आपके सामने हमारी एमपी बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट खुलकर आ जाएगी। आपको सिंपल सा इस पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने हमारा इस प्रकार का पेज खुलकर आ जाएगा। पेज खुलने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको क्लिक करना है परीक्षा परिणाम पर। तो सिंपल सा हमने इस पे क्लिक कर दिया है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने हमारा इस प्रकार का पेज खुलकर आ जाएगा। जैसे कि हमने आपको बता दिया है, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल की तरफ से आपका कक्षा 10वीं एवं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम 22 जुलाई को घोषित होने वाला है। जैसे आपका परिणाम घोषित हो जाएगा तो आपके सामने इस प्रकार की आप लिंक आने वाले हैं। तो फॉर एग्जाम्पल के लिए लिंक देख लीजिएगा, कक्षा 10वीं के लिए इस प्रकार की आप लिंक होने वाली है और कक्षा 12वीं के लिए इसी प्रकार की आप लिंक होने वाले हैं।
मतलब कक्षा 10वीं वाले छात्र इसी प्रकार की लिंक पे क्लिक करके अपना परिणाम चेक कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। और कक्षा 12वीं वाले छात्र इसी प्रकार की लिंक पे क्लिक करके अपना परिणाम चेक कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो किस प्रकार से चेक करना है, आपको सिंपल सा इस लिंक पे क्लिक कर देना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने हमारा इस प्रकार का पेज खुलकर आ जाएगा, ठीक है। पेज खुलने के बाद सबसे पहले आपको अपना मेन एग्जाम का रोल नंबर यहाँ पर टाइप करना होगा। उसे टाइप करने के बाद आपको एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर टाइप करना है। इसे टाइप करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका कक्षा 10वीं का परिणाम खुलकर आ जाएगा। तो इसी प्रकार से कक्षा 12वीं वाले छात्र भी अपना परिणाम चेक कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। आपको अपना परिणाम चेक करने की डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो आपको क्या करना है, उस लिंक पे क्लिक करके अपना कक्षा 10वीं 12वीं का पूरक परीक्षा का परिणाम चेक कर लेना है, निकाल लेना है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।